आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद हो आज की सुंदर शाम के लिए। और आइए मेरे साथ मिलकर इस वचन की घोषणा करें। इसलिए कोई विपत्ति मुझ पर ना पड़ेगी, कोई दुख मेरे घर के निकट ना आएगा। भजन संहिता इक्यानवे दस। आमीन। आइए मिलकर हम सब एक गवाही सुनेंगे, उसके बाद वचन और प्रार्थना में जाएँगे। आप सब हमारे साथ में बने रहिए।
जय मसीह की सिस्टर एंड ब्रदर, मैं गवाही देना चाहती हूँ कि मेरे पैर के तालू में बहुत दर्द था, कई महीनों से दर्द था। फिर सुबह शाम की विनती में मैं बैठने लगी और सिस्टर जब प्रार्थना करती थी कि जहाँ दर्द है वहाँ हाथ रखो, मैं हाथ रखा करती थी और मैंने चंगाई को पाया। इसके लिए ईश्वर पिता को और आप, आप लोगों को, आपके पूरे टीमों को मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि कई बार जीवन में ऐसा समय आता है जब बहुत सारी आशीषें हर एक के जीवन में होती हैं और सभी लोग बहुत खुश होते हैं, आनंदित होते हैं कि प्रभु हमें आशीष दे रहा है, प्रभु हमारे जीवन में काम कर रहा है। लेकिन कई बार देखा गया कि कुछ समय बाद जीवन में जब समस्याएं आती हैं तो वे लोग डर जाते हैं, वे लोग घबरा जाते हैं, वे लोग निराश हो जाते हैं। वे लोग सोचते हैं प्रभु ने क्यों हमारे जीवन में ऐसा किया, क्यों ऐसा हो रहा है, अभी तो सब कुछ ठीक था, अचानक से ऐसा क्यों हो गया। और इस कारण से वो चिंतित रहने लगते हैं, परेशान रहने लगते हैं, सोचते हैं कि क्यों हमारे जीवन में ऐसा हो रहा है। बहुत सारे भाई बहन विश्वास से पीछे हट जाते हैं। लेकिन आज शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि यदि आपके जीवन में भी कुछ इस प्रकार से हुआ है या फिर हो रहा है, अभी कुछ दिन पहले बहुत अच्छा था और अचानक से जीवन में कुछ समस्या आ गई, कुछ परेशानी आ गई जिसके कारण आप डर रहे हैं, घबरा रहे हैं, तो आज परमेश्वर का वचन आपसे बातचीत करता है। आपको घबराने की, आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे समय में आपको परमेश्वर के ऊपर भरोसा रखने की है, क्योंकि जब आप उस पर इस विपरीत समय में, इस तूफान के समय में, इन विपरीत परिस्थितियों में भरोसा रखेंगे, वो आपके जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्म को करेगा। मत्ती रचित सुसमाचार उसके चौदह अध्याय में हम लोग देखते हैं, प्रभु यीशु मसीह ने चेलों के सामने एक बहुत बड़ा आश्चर्य कर्म किया। वो आश्चर्य कर्म था कि पांच हजार की भीड़ को खाना खिलाना। उनके पास केवल दो मछली और पांच रोटियां थी और इस भोजन से प्रभु यीशु मसीह ने चेलों के सामने एक बड़ा आश्चर्य कर्म किया। पांच हजार की भीड़ को प्रभु यीशु मसीह ने भोजन खिलाया और अंत में उनके पास बारह टोकरियां भी बच गई। मैं सोचता हूं चेलों ने जब इस बात को देखा होगा तो वे बहुत खुश हुए, बहुत आनंदित हुए होंगे कि हम ऐसे प्रभु पर भरोसा करते हैं जो अद्भुत आश्चर्य कर्मों को करता है, जो जिसके लिए कोई काम असंभव नहीं है। लेकिन तुरंत उसके बाद बाईस पद में लिखा है कि प्रभु यीशु मसीह ने उन्हें बरबस झील के पार जाने के लिए कहा। यीशु मसीह उनकी नाव में नहीं है। यीशु मसीह ने कहा कि तुम जाओ, मैं तुम्हारे बाद आऊंगा। यीशु मसीह प्रार्थना करने चले गए। लिखा है बरबस उनको मजबूर किया, जाओ तुम जाओ यहां से। और वे लोग नाव में बैठे और झील को पार करने लगे। जब वे झील को पार कर रहे थे तो अचानक से झील की लहरें उठने लगी, झील में लहरें उठने लगी, तूफान आने लगा, आंधियां आने लगी और नाव डगमगाने लगी। जब उनकी नाव डगमगाने लगी तो वे घबरा गए। मैं सोचता हूं इस बात को देखकर कि मेरे चेले तूफान में फंस गए हैं, वो घबरा रहे हैं, इस बात को देखकर प्रभु यीशु मसीह ने पानी पर चलना शुरू किया और उनसे आगे, उनसे तेज चलना शुरू किया ताकि प्रभु आगे चलकर उस आंधी, उस तूफान को शांत करे। मैं सोचता हूं कुछ इस प्रकार से। और जब प्रभु यीशु मसीह आगे गए तो उन्होंने देखा कि ये कोई हमारे पास कौन आ रहा है। और जब उन्होंने देखा यीशु को तो उन्होंने सोचा ये कोई भूत है, क्योंकि पहली बार देख रहे हैं यीशु मसीह को पानी पर चलते हुए। उन्होंने सोचा भूत है। वे लोग डर गए, घबरा गए। तब यीशु ने कहा घबराओ मत, मैं हूं। दोस्तों, आज मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपके साथ में प्रभु यीशु मसीह हैं। अभी आपने उनका आश्चर्य कर्म अपने जीवन में देखा था और हो सकता है इस समय आपके जीवन में कुछ समस्या आ गई तो ये ना सोचें कि प्रभु ने मुझे छोड़ दिया है, ये ना सोचें कि क्यों ऐसा हो गया, प्रभु आपके साथ में है। ऐसे समय में आपको प्रभु पर भरोसा रखना है और यदि आपका भरोसा प्रभु पर रहा तो आप पतरस की तरह उसके बाद पानी पर चलकर दिखाएंगे। आपके लिए अद्भुत आश्चर्य कर्म होगा। वो आंधी, वो तूफान, वो लहरें थम जाएंगी। जरूरत है तो आपको प्रभु पर भरोसा करने की। इस विपरीत समय में आप प्रभु पर भरोसा रखें, क्योंकि प्रभु के पास आपके लिए विशेष योजना है, एक उत्तम योजना है। लिखा है 22 पद में कि यीशु ने बरबस उन्हें भेजा और खुद यीशु उनके साथ नहीं गए। यीशु ने उन्हें भेजा, तुम जाओ, क्योंकि यीशु उन्हें एक बड़ा आश्चर्य कर्म दिखाना चाहते थे कि मेरे पास इस पानी में चलने का भी अधिकार है, मेरे पास इन आंधी तूफान को डांटने का भी अधिकार है, और यदि तुम्हारा भरोसा मुझ पर रहा तो तुम भी मेरी तरह पानी पर चलोगे। बल्कि यीशु कहते हैं कि तुम मुझसे भी बड़े-बड़े कामों को करोगे। तो ये परेशानी, ये रुकावट इसलिए नहीं कि आप गिर जाएं, आप डूब जाएं, नहीं, बल्कि आप प्रभु के बड़े आश्चर्य कर्म को अपने जीवन में देखें। प्रभु इस परेशानी के द्वारा आपके जीवन में एक बड़े आश्चर्य कर्म को करेगा। परमेश्वर आपके लिए हर बात में भलाई उत्पन्न करना जानता है, उसे पता है क्या करना है, कैसे करना है। इसलिए उस पर संदेह नहीं बल्कि उस पर भरोसा रखें। इस विपरीत समय में नाव डगमगाने लगी है, भरोसा रखें। लहरें बढ़ने लगी हैं, भरोसा रखें, क्योंकि प्रभु आपके साथ में है। डरे नहीं, घबराए नहीं उन परिस्थितियों को देखकर, उन लहरों को देखकर, डगमगाती हुई नाव को देखकर, भविष्य को अंधकार में देखकर आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आपको जरूरत है परमेश्वर पर ऐसे समय में भरोसा रखने की, प्रभु यीशु मसीह पे भरोसा रखने की। और यदि आपने उस पर भरोसा रखा तो आप पतरस की तरह पानी में चल के आएंगे। आपको डरने की जरूरत नहीं है। प्रभु आपसे पहले हैं, प्रभु आपसे आगे हैं। आप सोच रहे हैं ये तूफान आ रहा है, लेकिन प्रभु आपके आगे खड़े हैं उस तूफान से आपको बचाने के लिए, उस विरोधी से आपको बचाने के लिए, उस तलवार से आपको बचाने के लिए, उस दुष्ट से आपको बचाने के लिए। लिखा है कि प्रभु ने उनसे आगे जाना चाहा। क्यों प्रभु उनसे आगे जाना चाह रहे हैं? उनको बचाने के लिए। एक तरीके से मैं यूं कहूं कि जब प्रभु यीशु मसीह को पता चला कि मेरे चेले बीच झील में हैं और तूफान में फंसे हुए हैं, तो यीशु मसीह दौड़ कर गए होंगे पानी में, तेजी से दौड़ कर गए होंगे। और प्रभु यीशु मसीह ने उस आंधी, उस तूफान को, उन लहरों को आज्ञा दी होगी, थम जाओ, और सब कुछ थम गया होगा। दोस्तों, आज मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा, प्रभु ने आपको छोड़ा नहीं है, प्रभु आपके साथ में है। प्रभु कहते हैं मैं हूं, डरो नहीं, मैं तुम्हारे साथ में हूं, मैं तुम्हारे आगे हूं, तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए, तुम्हें इस समस्या से बाहर निकालने के लिए मैं तुम्हारे साथ में हूं। तुमने अपने जीवन में आश्चर्य कर्म देखा था, उसे याद रखो, मैं फिर से तुम्हारे जीवन में एक बड़ा आश्चर्य कर्म करूंगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
सुबह शाम की प्रार्थनाओं को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।
आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र महान सामर्थ्य पिता, मैं आपका आदर और सम्मान करती हूँ प्यारे परमेश्वर। धन्यवाद कि आप हमारे पिता और हमसे प्यार करते हैं परमेश्वर। प्रभु मैं धन्यवाद करती हूँ इस बात के लिए प्रभु कि सच में प्रभु आपने हमें चुना, अपना बेटा बेटी बनाया और अपने लहू के दाम देकर प्रभु तूने हमें खरीदा है परमेश्वर। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ, तूने अपना हमें बनाया परमेश्वर, इस बात के लिए धन्यवाद प्रभु जी। आपके उपकारों के लिए धन्यवाद, आपकी भलाइयों के लिए, उन अनगिनत भलाइयों के लिए प्रभु जो तूने हम सब के जीवनों में मेरे पिता किए हैं मेरे प्रभु, उनके लिए हम धन्यवादित हैं। धन्यवादित कि तूने हमारे गुनाहों को माफ किया, हमें उद्धार दिया, हमें छुटकारा दिया प्रभु, हम सबको चंगा किया और आज अपने राज्य के लिए हमें अलग किया प्रभु। तेरा धन्यवाद इन उप-, उपकारों के लिए परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु धन्यवाद करते हैं कि पूरे दिन भर में एक एक पल और एक एक क्षण में प्रभु आप हमारे साथ में रहे और आपने हमारी हिफाजत की, हमें सुरक्षा प्रदान की प्रभु, क्योंकि आप हम सबके चारों ओर आग की सी सहरपना है, आप हमें प्रोटेक्ट करते हैं लॉर्ड। इस बात के लिए धन्यवाद पिता। आपने प्रभु आज दिन भर में अपने लोगों के कामों को बनाया, उनके मुश्किल कामों को आसान किया, उनके संग संग में आप चलकर उनकी अगुवाई की, हर एक को अपना फेवर और सपोर्ट आपने दिया प्रभु। धन्यवाद करते हैं। और आज बहुत से लोग धन्यवाद के विषयों को लेकर आपके सम्मुख है पिता। एक एक धन्यवाद के विषय को आपके आगे रखते हैं और कहते हैं परमेश्वर इन भाई बहनों को ब्लेस कीजिए जो इन धन्यवाद विषयों को लेकर आपके सम्मुख बैठे हैं परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु आज हर एक जन प्रभु तेरी आत्मा से भर जाए, आपकी उपस्थिति को एक एक जन अपने साथ में महसूस करे प्रभु। जब वो अपने घरों घर में है, परिवार के साथ मिलकर इस प्रार्थना को सुन रहे हैं प्रभु, वो जॉब के क्षेत्र में है, जहां कहीं भी प्रभु तेरे लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं परमेश्वर, वहीं आपकी उपस्थिति उनके साथ में हो और वहीं पवित्र आत्मा उन्हें जुम्बिश करे प्रभु जी। आज जो भी हालात है, निराशा है, दुख है, या फिर कोई भी ऐसी बात जिसको सुनकर परमेश्वर पिता इनका मन खराब हो गया परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ इस समय आप हील करें, इस समय आप इन्हें सामर्थ्य दें, इस समय आप आनंद दें, इस समय आप अपनी शांति को दें और हर एक जन प्रभु तेरी प्रेजेंस को प्रभु फील कर सके पिता। हर एक डिस्टर्बेंस, हर प्रकार के दुष्ट के कार्य, हर प्रकार के भटकाने वाली बातों को कहते हैं जाओ यीशु के नाम से हम आज्ञा देते हैं। धन्यवाद आज के वचन का आदर करते हैं, आज के वचन को अपने जीवन में रख छोड़ते परमेश्वर। ये वचन एक एक जन ने प्रभु जब बड़े ध्यान से सुना है प्रभु, बहुत ही अटेंटिव माइंड के साथ में प्रभु उन्होंने आपके वचन को रिसीव किया लॉर्ड। ये वचन प्रैक्टिकली प्रभु हर एक के लाइफ में पूरा हो प्रभु। इस वचन की पावर को, इस वचन की सामर्थ को वो अपने जीवन में देख सके प्रभु। जिस प्रकार प्रभु चेलों के सामने प्रभु सिचुएशंस थी मेरे खुदावंद प्रभु, बहुत सारे प्रॉब्लम्स उनके सामने थी, वो आंधी उनके सामने थी जब वो नाव पर थे, परंतु पिता आप उनसे आगे उनके साथ उस आंधी और तूफान को शांत करने के लिए उनके आगे खड़े थे प्रभु। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु। आज भी प्रभु जब आपके लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं प्रभु, बहुत ज्यादा स्ट्रगल चल रहा है प्रभु, बहुत ज्यादा समस्याएं चल रही हैं, सब कुछ अच्छा था पर अचानक सब कुछ बिगड़ गया है प्रभु। मैं प्रार्थना करती हूँ कि इस समय प्रभु आपके लोग इस वचन के अनुसार इस बात को महसूस करें कि आप उनके आगे खड़े हैं, इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, उन प्रॉब्लम से बाहर निकालने के लिए, सिचुएशंस को चेंज करने के लिए, सब कुछ फिर से बेहतर और अच्छा करने के लिए आप साथ में हैं प्रभु यीशु मसीह। आपने वचन में कहा ढाढ़स बांधो, मैं हूं, डरो मत। सच में मेरे परमेश्वर पिता आपका वचन सामर्थ्य है, पावरफुल है, इफेक्टिव है प्रभु। धन्यवाद, ये इफेक्टिव एंड पावरफुल वर्ड प्रभु आपके लोगों के लाइफ में प्रभु पूरा हो। ये ढाढ़स बांधने पाए प्रभु, इन विरोधियों को देखकर ना डरने पाए, इन सताओं को देखकर ना डरने पाए प्रभु। जो प्रॉब्लम्स इनके सामने खड़ी हैं प्रभु, इनके बच्चों के लाइफ में, इनके पर्सनल लाइफ में, इनके फैमिली लाइफ में, इनके जॉब के क्षेत्र में, इनके बिजनेस के क्षेत्र में, जो भी प्रॉब्लम्स ये फेस कर रहे हैं पिता, अचानक से सब कुछ प्रभु गड़बड़ी हो रहा है पिता, परंतु पिता आप सॉल्व करने के लिए साथ में हैं।
आज आपके लोग उत्साहित होने पाए कि प्रभु आप इस सिचुएशंस को हैंडल करें, इस सिचुएशन को हैंडल करें, इनके फैमिली सिचुएशन को हैंडल करें, इनके बिजनेस के क्षेत्र के उस प्रॉब्लम को हैंडल करें, इनके पर्सनल प्रॉब्लम्स को हैंडल करें प्रभु, इनके बच्चों की लाइफ की प्रॉब्लम्स को हैंडल करें प्रभु, इनके अन्य क्षेत्र की प्रॉब्लम्स को आप हैंडल करें लॉर्ड फादर। धन्यवाद परमेश्वर पिता, आप अपने लोगों को सामर्थ्य देते हैं सिचुएशंस पर विजय होने के लिए। आपने कहा है मैं तुम्हें जय के उत्सव में लिए फिरता हूँ। लॉर्ड फादर, आज वो जय का उत्सव परमेश्वर अपने लाइफ में देखने पाए परमेश्वर पिता। प्रभु यदि आज ये बीमारियों में है प्रभु, जब शारीरिक रूप से दुर्बल हो गए हैं परमेश्वर, बहुत लंबे समय से प्रभु अपने बिस्तरों में बीमार पड़े हैं प्रभु जी, बीमारी के कारण प्रभु कुछ भी करने योग्य नहीं है पिता, लंबे समय से प्रभु वेंटिलेटर आईसीयू में पड़े हैं परमेश्वर, डॉक्टर ने जवाब दे दिया, रिपोर्ट्स बिल्कुल विपरीत हैं प्रभु। जब इन सारी सिचुएशंस को देख रहे हैं प्रभु, तो डर प्रभु, बेचैनी, घबराहट और निराशाएं प्रभु इनके अंदर पैदा हो रही हैं पिता। यीशु मसीह आपने कहा है ढाढ़स बांधो, मैं हूं, डरो मत। परमेश्वर तेरा वचन कहता है मैंने आप तुम्हारी दुर्बलताओं को ले लिया और बीमारियों को उठा लिया। इस वचन पर भरोसा करने के लिए प्रभु आपके लोग उत्साहित होने पाए, क्योंकि आपका वचन कहता है कि प्रभु तूने इन भाई बहनों के रोग को, इनके बच्चों को, इनके बच्चों के रोगों को, बुजुर्गों के, नौजवानों के, हर एक भाई हर एक बहन के रोग को अपने ऊपर, उनकी दुर्बलता को अपने ऊपर, उनके दर्द तकलीफ को अपने ऊपर, उनकी चोट घाव, उनकी, अ, प्रभु तकलीफ को अपने ऊपर लेकर प्रभु तूने उन्हें चंगा किया। Yes my Lord, your word is true Lord, your word is powerful Lord, and I proclaim this word in the name of Jesus. In this evening, Father, I command every sickness get out in the name of Jesus Christ. हर एक बीमारी को आज्ञा देती हूँ, जाओ इसी वक्त यीशु के नाम से। कैंसर हम तुम्हें आज्ञा देते हैं नष्ट होने की, पैरालाइज को नष्ट होने की आज्ञा देते हैं, हर प्रकार के ब्रेन ट्यूमर्स, हर प्रकार के इन्फेक्शंस, हर प्रकार के बॉडी डिसऑर्डर्स को हम नष्ट होने की आज्ञा देते हैं। शुगर, बीपी, थायराइड की बीमारी को हम नष्ट होने की आज्ञा देते हैं। हार्ट डिजीज को यीशु के नाम से दूर होने की आज्ञा देते हैं। प्रभु लंग्स, हार्ट प्रॉपर चंगे हो जाओ यीशु के नाम से। स्टमक प्रॉब्लम, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम, कॉन्स्टिपेशन प्रॉब्लम इसी वक्त जाए प्रभु। जिनके ओवरी में सिस्ट है, ओवरी में सिस्ट यीशु नासरी के नाम से नष्ट हो जाए। हर प्रकार की जो पथरी है, स्टोन प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से गॉल ब्लैडर स्टोन इसी समय मेल्ट हो यीशु के नाम से। किडनी स्टोन नष्ट हो यीशु के नाम से। रसोलियां नष्ट हो यीशु नासरी के नाम से। अर्थराइटिस की प्रॉब्लम, गठिया के रोग यीशु के नाम से दूर होने पाए। सॉइलिंग और हर प्रकार के ब्लड की कमी यीशु के नाम से दूर होने पाए प्रभु। जिनको स्किन डिजीज है प्रभु जी, प्रभु जिनके हाथ पैरों में एलर्जी हो गई प्रभु, इचिंग हो रही है परमेश्वर, इसी वक्त सारी बॉडी में प्रॉब्लम, इचिंग, हर प्रकार की स्किन डिजीज आज्ञा देते हैं नष्ट हो इसी वक्त यीशु के नाम से। प्यारे परमेश्वर, जो चल फिर नहीं पाते उनके घुटनों को बल दे प्रभु, इसी वक्त वो चलने फिरने लगे। हम उनके घुटनों को आज्ञा देते हैं, उनके पैरों को आज्ञा देते हैं चंगे हो जाओ यीशु के नाम से। बॉडी का हर एक ऑर्गन जो काम नहीं कर रहा है, हम आज्ञा देते हैं प्रॉपर वर्क करो यीशु के नाम से। धन्यवाद पिता। जो मेंटली डिस्टर्ब है, मानसिक रोगी हैं, यीशु के नाम से प्रभु मानसिक स्थिति बिल्कुल करेक्ट हो यीशु नासरी के नाम से, वो चंगे हो जाए, वो नॉर्मल हो यीशु के नाम से। धन्यवाद करते प्रभु। प्रभु जो बहनें कंसीव नहीं कर पा रही है परमेश्वर पिता, बार बार मिसकैरेज हो रहा है, यीशु नासरी के नाम से हर प्रकार की मिसकैरेज होने वाली समस्या चली जाए प्रभु यीशु के नाम से, कंसीव करने पाए, बेबी कंसीव होने पाए यीशु के नाम से। Thank you father. प्रभु जो अपने कर्जे को लेकर परेशान है, प्रभु यीशु के नाम से कर्जे, फाइनेंशियल प्रॉब्लम जाएं यीशु के नाम से। पिता आपका वचन कहता है आप यहोवा यिरे हैं, you are the provider Lord. हाँ प्रभु, आप उपाय करने वाले परमेश्वर, आपने कहा है मैं तुम्हें लेने वाला नहीं परंतु देने वाला बनाऊंगा। प्रभु इनके इनकम के सोर्सेस को खोले प्रभु, जो कमाते उस पर बरकत दे प्रभु यीशु मसीह, ईमानदारी और सच्चाई के साथ में परमेश्वर ये कमाने वाले बन सके मेरे खुदावंद। आप आइडियाज दे, न्यू थॉट्स दे परमेश्वर। और प्रभु आज इनके प्रॉब्लम्स है खुदा, उसे आप दूर करें। मैं नहीं जानती प्रभु आज कितने लोग पर्सनली बहुत ज्यादा टेंस्ड हैं, स्ट्रेस में है प्रभु, आप रिलीफ दे मेरे परमेश्वर पिता। प्रभु धन्यवाद, आपने प्रभु चंगा किया, फिजिकली, स्पिरिचुअली, मेंटली आपने हील किया परमेश्वर पिता। ता आज की रात में अच्छी नींद से इन्हें सुलाएं, ये निश्चिंत होने पाए परमेश्वर पिता। प्यारे खुदावंद होने दीजिए ये बुरे सपने, नेगेटिव थॉट्स, गलत बातें जो ये देख रहे हैं प्रभु यीशु के नाम से छुटकारा पाए प्रभु पिता। आज जितने भाई बहनों ने अपने प्रेयर रिक्वेस्ट को Instagram में, फेसबुक, टेलीग्राम, यूट्यूब कमेंट के माध्यम से आज की शाम में भेजा और प्रेयर टावर में हर दिन कॉल करके भेजते हैं पिता, एक एक विनती प्रार्थना को आपके आगे रखते और धन्यवाद करते कि आपने प्रार्थना सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। जितने लोग एडिक्शन में, नकारात्मक विचारों में पाए जाते हैं, इसी वक्त वो सारी बातों से छुटकारा पाए प्रभु। एक एक के लाइफ में आपके कार्य हो। धन्यवाद पिता, आपने हमारी प्रार्थना सुनी, उत्तर हाँ आमीन में दिया। यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।